हेलो फ्रेंड्स, यदि आप प्रेग्नेंट हैं और प्रेगनेंसी में आपकी नाभि इस तरीके से बाहर निकल के दिख रही है और या पॉप आउट हो गई है तो आपको लग रहा होगा कि ये क्या नई समस्या क्रिएट हो गई है। तो मैं dr sushila saini, gynaecologist and obstetrician, आज आपको ये जो अम्बिलिकस के बाहर पॉप आउट होने का क्या कारण है, क्या डायग्नोसिस है और क्या मैनेजमेंट है, इसी बात पर चर्चा करने जा रही हूँ। सबसे इम्पॉर्टेंट बात है कि प्रेगनेंसी के अंदर नाभि का इस तरीके से बाहर पॉप आउट होना काफ़ी हद तक कॉमन है। ये किसी प्रकार की बीमारी नहीं है, बट इसको अम्बिलिकल हर्निया के नाम से जानते हैं। यदि अम्बिलिकल हर्निया बिफोर प्रेगनेंसी या आफ्टर प्रेगनेंसी देखा जाता है, यानी कि जब आप प्रेग्नेंट नहीं हैं तो डेफिनेटली उसका सर्जरी ही एक ट्रीटमेंट होता है। बट ड्यूरिंग प्रेगनेंसी ये काफ़ी हद तक नॉर्मल होने के कारण इसका प्रेगनेंसी के दौरान किसी प्रकार का कोई ट्रीटमेंट नहीं बताया जाता है। अब सवाल दिमाग में आता है कि आखिर ये होता क्यों है। तो जनरली ये, ये जो लूज स्किन होती है ये अंदर की तरफ टक इन होती है, बाहर पॉप आउट नहीं होती है। बट जैसे जैसे बेबी अंदर ग्रो करने लगता है और अंदर बेबी का साइज़ बढ़ता है तो एब्डोमेन के अंदर यानी पेट के अंदर प्रेशर बढ़ने लगता है। और जैसे ही प्रेशर पड़ता है तो किसी किसी लेडी का स्किन या अंदर का जो टिश्यू होता है वो कमज़ोर होता है, जिसकी वजह से प्रेशर बढ़ने के कारण ये बाहर की तरफ पॉप आउट हो जाती है। और जैसे ही ये बाहर पॉप आउट होती है तो इंटेस्टाइन यानी कि आंतें भी उसके अंदर जाने लग जाती है, क्योंकि वहाँ जगह बन गई है, एक तरीके से आउट पाउचिंग हो गई है पेट के अंदर की तरफ से। अगर आप देखेंगे इसको तो पेट के अंदर से आपको ऐसा लगेगा कि एक पाउच बन गया है। तो उस पाउच खाली जगह है तो उसमें जैसे ही इंटेस्टाइन भी जा सकती है, ओमेंटम भी जा सकता है या और भी कोई हिस्सा पेट का अंदर उसके अंदर प्रवेश कर सकता है। लेकिन ये सॉफ्ट एंट्री एग्जिट बनी रहती है, यानी कि इंटेस्टाइन उसमें चली भी जाती है, वापस भी आ जाती है। और जब आप लेटते हैं तो ये हो सकता है कि वापस नॉर्मल पोजीशन पे भी आ जाए। तो जनरली इससे किसी प्रकार की समस्या क्रिएट नहीं होती है, इसलिए इसको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन कभी-कभी किसी स्थिति में किसी लेडी को यदि पहले से हर्निया की प्रॉब्लम चल रही है और वो प्रेग्नेंट है और उसका प्रेशर और बढ़ रहा है और उसका साइज़ बढ़ रहा है, तो कई बार इंटेस्टाइन उसमें आके अटक जाती है तो प्रॉब्लम दे सकती है। तो यदि ऐसी कोई इमरजेंसी होती है तो डेफिनेटली फिर प्रेगनेंसी के दौरान भी सर्जरी की जाती है। तो जब सर्जरी की जाती है तो उसमें ये जो हिस्सा जो कमज़ोर हो गया है उसको सपोर्ट करने के लिए अगेन इसमें जाली लगाई जाती है और जो ओपनिंग बनी है उसको बंद किया जाता है, फिर उसके ऊपर सपोर्ट करके जाली स्टिच किया जाता है और फिर उसको रिपेयर कर दिया जाता है ताकि ये नॉर्मल हो जाए। लेकिन जनरली प्रेगनेंसी में ऑपरेशन एडवाइस नहीं किया जाता। अब आप इससे बचने के लिए क्या कर सकती हैं? तो जनरली इससे बचने के लिए एज सच प्रेगनेंसी के दौरान कोई उपाय नहीं है, बट फिर भी धीरे धीरे यदि आपको लग रहा है कि ये प्रॉब्लम सामने आ रही है, यानी कि एकदम से तो बहुत सारा हर्निया या अम्बिलिकल हर्निया नहीं बनता है, धीरे धीरे ग्रेजुअली बनने लगता है, यानी आपको लगता है कि पहले अम्बिलिकस थोड़ा सा इवर्ट होने लगा, फिर थोड़ा और हो रहा है, थोड़ा और हो रहा है। तो ऐसी यदि आपको स्थिति सामने आती है तो आपको बहुत भारी वज़न नहीं उठाना होता, क्योंकि जैसे आप भारी वज़न उठाते हैं तो ज़ोर पड़ता है, अंदर का प्रेशर बढ़ता है और ये समस्या बढ़ने के चांसेस बढ़ जाते हैं। दूसरा, खांसी बहुत ज़्यादा यदि आपको रहती है, कब्ज़ी ज़्यादा रहती है, तो इन तीनों चारों स्थितियों में पेट का प्रेशर बढ़ता है। ऑलरेडी प्रेगनेंसी होने के कारण अंदर का प्रेशर बढ़ा हुआ है, ऊपर से यदि खांसी कब्ज़ी होती है तो प्रॉब्लम और बढ़ जाती है, और यदि वेट लिफ्टिंग आप करती हैं तो डेफिनेटली और बढ़ जाएगी। तो इसको अवॉइड करने के लिए आपको इन तीनों सिचुएशन को अवॉइड करना पड़ेगा और थोड़ा रेस्ट ज़्यादा करना पड़ेगा। और फिर भी आपको लगता है कि प्रॉब्लम लगातार बढ़ती जा रही है तो डॉक्टर को एक बार दिखाकर कंसल्ट ज़रूर कर लीजिए कि इसका कोई डेफिनेटली अभी कोई ट्रीटमेंट करने की ज़रूरत है या नहीं है। यदि आपको लगता है कि पेट में दर्द हो रहा है, खाना खाने में प्रॉब्लम आ रही है, उल्टियाँ हो रही है, या उसके आसपास कोई सूजन आ गई है, लालपन आ रहा है, तो ऐसी स्थिति में डॉक्टर से इमरजेंसी में संपर्क करके आप ट्रीटमेंट ले सकती हैं। प्रेगनेंसी को आप कैरी ऑन करना ही होता है। प्रेगनेंसी को आप ऐसा नहीं है कि इस प्रॉब्लम के चलते अपन उसको ड्रॉप आउट कर सकते हैं। तो बच्चा बढ़ता है, प्रेशर भी बढ़ता है और आपको उसके ऐसी स्थिति में बहुत ज़्यादा स्ट्रेस नहीं लेना होता है और थोड़ी मात्रा में रेस्ट को आपको बढ़ा देना होता है। यानी कि जो नॉर्मल आठ से दस घंटे का हम लोग रेस्ट बोलते हैं, तो ऐसी स्थिति में आप पंद्रह सोलह घंटे का भी रेस्ट ले सकती हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा खड़े रहने से भी पेट पे प्रेशर बढ़ता है, स्ट्रेस बढ़ता है, और यदि आप वर्किंग है और भागदौड़ करती हैं तो भी ये प्रॉब्लम बढ़ने की संभावनाएं बढ़ जाती हैं, तो उनको भी आप थोड़ा कट डाउन कर सकती हैं। बाकी खाना पीना आप हल्का रखिए, दो घंटे के अंदर कुछ भी खाते रहिए, भूखे नहीं रहना होता, लेकिन बहुत ज़्यादा हैवी फूड नहीं खाना होता है जिससे कि कोई इंटेस्टाइन में कॉन्स्टिपेशन की समस्या हो या आपके इंटेस्टाइन में डाइजेशन समस्याएं क्रिएट हो। तो इसलिए हल्का खाना खाना है, पानी ज़्यादा पीना है, घूमते फिरते रहना है, बहुत ज़्यादा स्ट्रेस वाला काम नहीं करना है, भारी वज़न नहीं उठाना है और खांसी और कब्ज़े से बच के रहना है। तो ये सात आठ तरीके हैं जिनसे कि आप इस प्रॉब्लम को आगे बढ़ने से थोड़ा रोक सकती हैं। और फिर भी यदि आपको प्रॉब्लम क्रिएट होती है तो आप डॉक्टर से मिलकर उसका इलाज ले सकती हैं। मैं समझती हूँ कि आपका ये प्रॉब्लम का समस्या का समाधान हमने कर दिया है। यदि फिर भी आपके कोई क्वेश्चंस रह गए हैं तो आप कमेंट बॉक्स में लिख के हमसे पूछ सकती हैं, हम उनके आपके सवालों के जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे। और यदि अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिए ताकि आगे के वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और हम लोग Instagram पे भी अवेलेबल हैं, तो आप इंस्टा के लिंक को भी क्लिक करके हमें वहाँ भी फॉलो कर सकती हैं। हम आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार।